नमस्कार दोस्तों, competition community के इस खास initiative fast track revision series में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं हेमंत प्रधान। हम आज बात करेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्नों पर। अब चूंकि एग्जाम की घड़ियां करीब आ रही हैं तो ये वक्त है उन महत्वपूर्ण तथ्यों या प्रश्नों को देखने का जो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेगी। Okay, so let we start with question number one. See, screen पे आप देख रहे होंगे सही सुमेलित है, इट इज करेक्टली मैच्ड। एक तरफ आपको दिया हुआ है ऑर्गेनाइजेशन का नाम और दूसरी तरफ उसका स्टैब्लिशमेंट ईयर यानी स्थापना वर्ष। पहला है परमाणु ऊर्जा आयोग, एटॉमिक एनर्जी कमीशन 1948। सेकेंड इज अंतरिक्ष विभाग 1972, थर्ड इज इसरो 1969 और फोर्थ है अंतरिक्ष आयोग यानी कि स्पेस कमीशन 1972। ऑप्शंस आर 1 एंड 2, 2 3 4, 1 2 3 एंड 1 2 3 4। क्या होगा इसका सही आंसर दोस्तों? यस, इसका सही आंसर होगा फोर्थ वन। आइए देखते हैं ये चौथा यानी कि 1 2 3 4 सभी करेक्टली मैच्ड हैं। सबसे पहले बता दूं ये क्वेश्चन काफ़ी इंफॉर्मेटिव है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में ये गिना जाएगा। ठीक है, कैसे देखते हैं दोस्तों। भारत को आज़ादी मिलने के तुरंत बाद सबसे पहले रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के लिए हम अपना पहला कदम उठाते हैं और 1948 में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना करते हैं। ओके, इट इज परमाणु ऊर्जा आयोग, atomic energy commission in 1948। But अगर आप डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी यानी परमाणु ऊर्जा विभाग जो बना वो 1954 में बना था, इसे आप ध्यान रखेंगे। तो पहला सही सुमेलित है। दूसरा अंतरिक्ष विभाग 1972। तो इसकी जर्नी दरअसल इस प्रकार हुई, भारत में, भारत का जो सबसे गौरवमयी और सबसे महत्वपूर्ण केंद्र कौन सा है? ISRO, space Indian space research organisation. ठीक है, अगर इसकी जर्नी को आप देखते हैं तो काफ़ी ऐतिहासिक है। सबसे पहले the renowned scientist and father of Indian space technology doctor Vikram Sarabhai के नेतृत्व में 1962 में INCOSPAR, I N C O S P A R, ठीक है, Indian National Committee for Space Research, Indian National Committee for Space Research की स्थापना होती है 1962 में। ओके, उसके बाद 1963 में T E R L S Thumba equatorial rocket launching station की स्थापना होती है। उसके बाद 1969 का फाइनली वो दिन, या कहें तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, 1969 को वो ऐतिहासिक दिन आता है जब हम इसरो की स्थापना करते हैं, Indian space research organisation. Okay, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। ओके, तो ये जो काफ़ी महत्वपूर्ण संस्थान है, आपके बार आपको इसके बारे में बता दूं, जब इसकी स्थापना हुई थी तब यह परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत इसकी स्थापना हुई थी, क्योंकि तब तक अंतरिक्ष विभाग नहीं बना था। ओके, देन जून 1972 जब बनता है क्या है, अंतरिक्ष विभाग। इस समय क्या बनता है, अंतरिक्ष विभाग बनता है। और इसी समय सितंबर 1972 यानी 1972 यानी सेम ईयर अंतरिक्ष आयोग की स्थापना होती है। अंतरिक्ष आयोग की स्थापना होती है, यानी कि कुछ महीनों के अंतराल में ही ये दोनों की स्थापना होती है। ठीक है, तो अब मैचिंग देखेंगे। अंतरिक्ष विभाग 1972 इज करेक्टली मैच्ड। उसके बाद देखिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन 1969, ये भी सही मैच है। अंतरिक्ष आयोग जिसकी स्थापना 1972 में सितंबर मंथ में हुई थी, तो ये भी सही मैच है। तो इस प्रकार D is the right option. Come to the second question, anti satellite तकनीक मिशन शक्ति क्षमता हासिल करने वाला भारत कौन सा देश है? ठीक है, मिशन शक्ति के बारे में अगर आप जानते होंगे, ये काफ़ी महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी भारत ने हासिल कर ली। Options are first, second, third and fourth. क्या होगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर होगा फोर्थ। पहली बात समझ ले मिशन शक्ति क्या है। मिशन शक्ति का मतलब एंटी सैटेलाइट, ए सेट लिखा हुआ है, एंटी मतलब जो है उसके जस्ट अगेंस्ट में, अपोजिट में। तो जैसे हम क्या करते हैं आ, स्पेस में आ, क्या करते हैं, जितने भी सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं और सैटेलाइट से हमको सर्विसेज मिलती है। हो सकता है वो रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट हो, कम्युनिकेशन सैटेलाइट हो, या कुछ भी सैटेलाइट हो सकती है। सोचिए अगर हम इस सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय कर दें, मान लो कम्युनिकेशन सैटेलाइट है उसको डिस्ट्रॉय करें तो कम्युनिकेशन डिस्ट्रॉय हो जाएगी। बस सेम तकनीक है कि हम अंतरिक्ष में किसी ऐसे सैटेलाइट को इंटरसेप्ट कर लेते हैं और उससे डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिससे कि उसकी पूरी सर्विसेज बाधित हो जाती हैं। ये पहला एंगल है। दूसरा एंगल, जब हम ए सेट तकनीक हासिल कर लेंगे, या जैसे कि हम भारत हासिल कर चुका है, तब हम क्या करते हैं, अंतरिक्ष से ही पृथ्वी पर किसी को भी अटैक कर सकते हैं। ओके, ये काफ़ी महत्वपूर्ण तकनीक है और भारत ऐसी क्षमता हासिल करने वाला विश्व का चौथा देश है। इससे पहले जो क्षमता हासिल करने वाले देश हैं वो हैं यूएसए, रशिया, चाइना और भारत। भारत कब किया था? 27 मार्च 2019। ओके, 27 मार्च 2019 को भारत ने ये क्षमता हासिल किया है। और बता दूं चाइना इससे पहले 2007 में ये क्षमता हासिल कर चुका था। Okay, come to the third question. देखिए इसमें जो लिखा है भूतुल्यकालिक कक्षीय उपग्रह किस ऊंचाई पर स्थापित किए जाते हैं? At what altitude are geosynchronous orbital satellite placed. ठीक है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न इसलिए मैं इसे कहूंगा क्योंकि इससे या इस टाइप के क्वेश्चन जो है पीएससी के प्रीवियस ईयर के पेपर्स में पूछे जा चुके हैं। ठीक है, तो आइए बात करते हैं, ये काफ़ी कॉन्सेप्चुअल है और थोड़ा सा अगर आप देखेंगे तो आप हमेशा इसका आंसर सही कर लेंगे। ठीक है, देखिए ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी है और ये क्या है, विषुवत रेखा या इक्वेटर, और यहाँ पे क्या है, ये इसका एक्सिस है। ठीक है, ओके। अब यदि आप देखेंगे इस पे, अगर इसमें आपको कुछ प्रमुख इंपॉर्टेंट चीज़ें तो जो दिख रही होंगी, ठीक है, वो देखिए, पहला ऑप्शन है 200 से 1000 kilometre, option A, B 1000 kilometre, C 36,000 kilometre की फिक्स हाइट है, और डी 504 किलोमीटर से लेके 39,834 किलोमीटर की हाइट पे। ठीक है, यहाँ पे आप देखिए कि इनकी हाइट से संबंधित जो है ऑर्बिटल्स हैं, यानी कि वो कक्षक हैं, कक्षीय हैं। ठीक है, तो ये कक्षक जो है या ये जो कक्षा है कहना चाहिए है, वो क्या है बेसिकली, देखिए ठीक इक्वेटर है, इक्वेटर के ये इक्वेटर के ठीक ऊपर अगर कोई होता है तो उसे क्या कहते हैं, जियोसिंक्रोनस। ठीक है, और अगर थोड़ा सा इस प्रकार का टिल्टेड हो, थोड़ा सा झुकाव वाला हो, तो उसे क्या कहते हैं, जियोसिंक्रोनस। पहला देखिए ये जियो स्टेशनरी है और ये जियो सिंक्रोनस है। ठीक है, और इसकी हाइट क्या होती है, 36,000 किलोमीटर की फिक्स हाइट पे होती है। और ये आपको ये बता दो दोस्तों कि अगर हम पृथ्वी से इन उपग्रह को देखें तो ऐसा लगता है ये अपनी ही जगह पे हैं। क्यों? जैसे पृथ्वी 24 घंटे में अपनी परिक्रमा करता है तो ये उपग्रह भी 24 घंटे में ही परिक्रमा करते हैं। ओके, इसलिए वो स्थिर दिखाई देते हैं। तो इसकी हाइट क्या है, 36 किलोमीटर की फिक्स हाइट पे होती है। तो इसमें क्या है, C is the right answer. ठीक है, बट बाकी तीनों ऑप्शंस को भी हम गौर कर लेते हैं क्या है। देखो, जब भी अर्थ के ऊपर एक लो अर्थ ऑर्बिट यानी कि कम ऊंचाई पे होता है, जो कम से कम 509 किलोमीटर या 200 से लेके 1000 किलोमीटर के आसपास का होता है, तो यह क्या होता है, लो अर्थ ऑर्बिट होता है। तो जैसे हाल ही में कुछ उपग्रह को 509 किलोमीटर की फिक्स हाइट पे भी हम स्टेब, आ, वहाँ पे क्या है, स्थापित किए हुए हैं। तो पहला ए लो अर्थ ऑर्बिट वाला आता, 1000 किलोमीटर की अगर हाइट पे होता है तो ये भी कहना चाहिए, आ, जो सन सिंक्रोनस ऑर्बिट होते हैं, या कहना चाहिए सूर्य तुल्यकालिक कक्षा हो, कक्षा जो होते हैं या उसमें स्थापित होने उपग्रह जो होते हैं वो थोड़ा सा क्या होते हैं, झुकाव वाले होते हैं, जहाँ पे सनलाइट डायरेक्ट पड़नी चाहिए।
आप समझ रहे हैं, जैसे इसका एक का झुकाव है, हो सकता है यहाँ भी ऐसा झुकाव हो जो थोड़े से कम हाइट पे हो। कम हाइट पे होने के बाद क्या होता है कि सनलाइट में क्या होती है, यूवी रेस आती है, ठीक है, विजिबल रेस आती है और इंफ्रारेड आती है। अल्ट्रावायलेट रेड तो ओजोन लेयर से फिल्टर हो जाती है, बचता है क्या, विजिबल रेस और इंफ्रारेड। तो इन इंफ्रारेड का प्रयोग करते हुए ये जो सन सिंक्रोनस वाले ऑर्बिट में जो हो, जो, जो उपग्रह जो स्थापित होते हैं, जैसे कि रिमोट सेंसिंग उपग्रह, आपको बता दूं कि रिमोट सेंसिंग उपग्रह जो है मोस्टली लो अर्थ ऑर्बिट पे सेट किए जाते हैं, क्योंकि रिमोट सेंसिंग का कार्य क्या होता है, रिमोट एरिया में इंफॉर्मेशन को क्या करना, कलेक्ट करना। रिमोट एरिया का मतलब दूरस्थ एरिया, तो कोई भी दूरस्थ एरिया का इंफॉर्मेशन कब ला सकते हैं आप, जब उससे ज़्यादा से ज़्यादा करीब जाएं। तो लो अर्थ ऑर्बिट में इसलिए रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट को स्थापित किए जाते हैं। तो क्या करता है ये रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट, यहाँ पे क्या है, सनलाइट से आने वाले विजिबल रेस यानी दृश्य प्रकाश और इंफ्रारेड यानी अवरक्त प्रकाश का प्रयोग करते हुए वो क्या करता है, आपको वो प्रॉपर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, इमेजिंग करता है, मान चित्र देता है, आपको आंकड़े प्रस्तुत करता है, ठीक है, ये चीज़ें हैं उसके। तो ये थाउजेंड किलोमीटर सन सिंक्रोनस वाले ऑर्बिट में जनरली ये ऑर्बिटल में सेट किए जाते हैं। उसके बाद देखिए 504 किलोमीटर से लेके उनचालीस हज़ार आठ सौ चौंतीस, देखिए काफ़ी कम है और एक काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। इसे एपोजी या पेरोजी भी कहते हैं, अपभू एंड उपभू, ठीक है। तो इसका ये इसे मोलनिया ऑर्बिट कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट ऑप्शन क्या है, सी, थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर की फिक्स हाइट, ठीक है। Come to the next question fourth, Bharat का प्रथम प्रायोगिक प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री था, यह किस वर्ष प्रक्षेपित किया गया था? अगर आप प्रीवियस के पीएससी क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे तो ये क्वेश्चन आ चुका है। ओके, देखिए ये क्या है, एस एल वी थ्री क्या है, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, यानी कि ऐसा व्हीकल जिसकी मदद से हम क्या है, सैटेलाइट को अंतरिक्ष में स्थापित करते हैं, ठीक है। तो स्थापित कैसे करते हैं, देखिए एस एल वी क्या था, सैटेलाइट लॉन्च और व्हीकल, ठीक है। भारत ने अपनी जर्नी स्टार्ट कब की थी, 1962 में। किसकी जर्नी, स्पेस साइंस की जर्नी, ठीक है। और यहां से स्टार्ट करने के बाद भारत ने अपना पहला साउंडिंग रॉकेट छोड़ा था। साउंडिंग रॉकेट जो एक यूएसए का एक सैटेलाइट था और एक प्रायोगिक सैटेलाइट था कहना चाहिए, और यह हमने छोड़ा था वर्ष 1963 में। ओके, तब ना ही केवल ना उपग्रह भारत का था, ना ही वो लॉन्चिंग व्हीकल भारत का था, ठीक है।
अब ये एस एल वी थ्री क्या है? एस एल वी लिखा है पहला प्रायोगिक प्रक्षेपण यान। दोस्तों इसमें जो ऑप्शंस दिए हुए हैं उसे गौर करिए। 1969 तो इसरो का फाउंडेशन ईयर है, 1962 ये क्या है, ये तो उसकी जर्नी स्टार्ट हुई थी, और उसके बाद 1963 इस समय हम भारत का जो पहला साउंडिंग रॉकेट था नाइकी अपाचे, नाइकी अपाचे या कहना चाहिए इसे ऐसा भी इंग्लिश में लिखते हैं एन आई के ई और A P A C H E, ठीक है। तो एनीवेज ये जो छोड़ा गया था ये साउंडिंग रॉकेट था पहला, और ये 1963 में छोड़ा गया था। ओके, तो ये तो हम पहली बार वहाँ पे स्टार्ट कर रहे थे, वो इनिशिएट बिंदु था ये, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन 1963 नहीं होगा। अब जब 1979 वाला ऑप्शन दिखता है तो exactly this is the right answer, जब हमने पहला प्रायोगिक प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री की मदद से हमने क्या किया था, उपग्रह छोड़ा था, एक प्रायोगिक उपग्रह ही था। और जैसे रोहिणी सीरीज़ वाले जो देखते हैं, भास्कर सीरीज़ वाले जो, वो स्टार्टिंग वाला था। तो एस एल वी थ्री का पहला अटैम्प्ट ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा था, लेकिन सेकेंड से हम वो जर्नी स्टार्ट कर लिए और तब से लेके हम वो जर्नी आज हम ऐतिहासिक बना चुके हैं, जब हमारी एक्यूरेसी को लेके पूरी दुनिया सॉफ्ट है। Okay, so 1979 is the right answer. Come to the next question, अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र कहाँ स्थित है? ठीक है, where is the space application centre located? Options are Bengaluru, Hyderabad, Jaipur और अहमदाबाद। सबसे पहले तो जयपुर को एलिमिनेट कर लीजिए, क्योंकि जयपुर में कोई भी ऐसा इसरो का सेंटर नहीं है, केवल जोधपुर और उदयपुर में है, ओके, राजस्थान में। उसके बाद बेंगलुरु, ये ऑब्वियसली इसरो का हेडक्वार्टर है। हैदराबाद, उसके बाद अहमदाबाद, ठीक है। इन दोनों में कंफ्यूजन अगर होगा तो आपको बता दूं कि इसका सही आंसर है अहमदाबाद, ठीक है। हैदराबाद में क्या है, national remote sensing centre, N R S C, national remote sensing centre, ठीक है। तो ये क्या है आपका D option space application centre है, जहां पे स्पेस क्षेत्र में जितने भी एप्लीकेशन वाले एक्सपेरिमेंट होते हैं ये ज़्यादा यहाँ पे होते हैं। और आपको बता दो दोस्तों कि ये मौसम संबंधित कुछ प्रमुख एप्लीकेशंस या कहना चाहिए जो कम्युनिकेशन या इंफॉर्मेशन से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा चीज़ें एक्सपेरिमेंट या रिसर्च यहाँ पे होते हैं, और ये इसरो का काफ़ी महत्वपूर्ण संस्थान है, ठीक है। इसके बाद Come to the next question, सही सुमेलित है चंद्रयान 1 2008, चंद्रयान 2 2019, चंद्रयान 3 2021 और गगनयान 2022। ठीक है, इसमें दिया हुआ है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है, नॉट करेक्टली मैच्ड। अक्सर हम ऐसे क्वेश्चन में गलती कर जाते हैं। ठीक है, नहीं है पूछा गया है, तो देखिए पहला चंद्रयान 1 2008 बिल्कुल सही मैच है। ठीक है, चंद्रयान 2 का ये दिन कभी हमको नहीं भूलना चाहिए। ठीक है, 22 जुलाई 2019 जब हमने चंद्रयान को छोड़ा था और जब हम आ, मून के ऑर्बिट में हम घुसने के बाद 7 सितंबर 2019 को लैंडिंग करने के दौरान हम क्या कर गए थे, हम वहाँ पे इस चंद्रयान 2 से क-, आ, क्या हो गए थे, डिस्कनेक्ट हो गए थे उसके ऑर्बिटर और ऑर्बिटर को स्थापित करने के बाद लैंडर और रोवर से। ठीक है, ऑर्बिटर अभी भी काम कर रहा है उसी फ्रिक्वेंसी के साथ, यानी कि हमारा ऑर्बिटर तक का मून, अ, जो मिशन था पूरी तरह से सफल था। जो अध्ययन करना था लैंडर और रोवर की मदद से, यानी लैंडर जो है मून चंद्रयान चंद्र चंद्रमा के दक्षिणी भाग में लैंडिंग करता और वहाँ से फिर लैंडिंग करने के दौरान वहाँ पे क्या होता, रोवर निकलता, जो एक जो बेसिकली क्या है, रोबोट है या रोबोट था, और वो वहाँ पे चंद्रमा की सतह का अध्ययन करता। और हमारा हम लैंडिंग किस क्षेत्र में करने वाले थे, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव वाले भाग में। ओके, तो इसमें पूछा ये भी जाता है, जो रोवर का नाम है, रोबोट है, उसका नाम प्रज्ञान है। जो लैंडर का नाम है विक्रम साराभाई के नाम से उनको विक्रम नाम दिया गया था। ठीक है, और रोवर जो है जो अभी भी हमारे लिए कार्य कर रहा है, जो अगले 7 वर्षों तक हमको सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। ओके, सो इसमें चंद्रयान 2 भी सही मैच है। तो 1 एंड 2 वाले कौन-कौन से ऑप्शन हैं, 1 एंड तो बी तो ऑटोमेटिकली एलिमिनेट हो जाएगा। अब बचा है देखिए सी 1 2 3 4। ठीक है, तो इसमें देखिए आप चंद्रयान 3 हाल ही में इसरो चेयरमैन के सिवन के द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, जिसमें आपको गगनयान और चंद्रयान 3 के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई थी कि संभावित रूप से 2020 के अंत में या 2021 में इसे लॉन्च किया जाएगा। किसे, चंद्रयान 3 को। तो ये भी सही मैच है। गगनयान जो है भारत का पहला मैन मिशन है, अंतरिक्ष में भारत का पहला मानव मिशन है। वर्ष 2022 में इसे प्रक्षेपित किया जाएगा। और आपको बता दूं दोस्तों कि इसमें हमारा जो सहयोगी राष्ट्र है वो रूस है, और हमारे जो इसमें जो क्रू मेंबर्स हैं, 3 एस्ट्रोनॉट की पहचान कर ली गई है और हाल ही में वो क्या है, ट्रेनिंग के लिए रूस में अपनी ट्रेनिंग की जर्नी स्टार्ट कर चुके हैं। ओके, तो सभी के सभी करेक्टली मैच्ड है, इसलिए option D is the right answer, none of this, यानी कि सभी के सभी सही मैच्ड हैं और हमको गलत चीजें ढूंढना था इसमें। Come to the next question 7, ISRO की व्यावसायिक इकाई क्या है?
ठीक है, the commercial unit of ISRO is, ठीक है, क्या है? A Antrix corporation, B new space India limited, C SAR और डी ए एन बी। ये अगर आप पुरानी किताबें पढ़ते होंगे तो पुरानी किताबों के हिसाब से आपको एंट्रिक्स कॉरपोरेशन ही दिखेगा, लेकिन आपको बता दूं कि रिसेंटली वर्ष 2018 में हमने इसरो की दूसरी व्यावसायिक इकाई स्थापित कर ली है 100 करोड़ के प्रारंभिक कैपिटल पे, और उसका नाम था न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। ठीक है, न्यू स्पेस का मतलब स्पेस का ऐसा क्षेत्र जो अभी तक अनटच्ड है, जो असीम संभावनाओं से भरा हुआ है। और हम जैसे आप देखते होंगे कि इसरो के बहुत सारे सैटेलाइट जब लॉन्च किए जाते हैं तो बहुत सारे आ, क्या होते हैं, नैनो सैटेलाइट या दूसरे देशों के सैटेलाइट को भी हम लॉन्च करते हैं। तो उसके बदले में क्या होता है, वो दूसरा राष्ट्र जो हमको सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए हमारी सर्विसेज ले रहा है तो हम उनसे क्या करते हैं, पैसे लेते हैं, यानी कि एक कॉमर्शियल एंगल है ये। ठीक है, तो कॉमर्शियल एंगल का पहला जो जर्नी स्टार्ट हुआ था वर्ष 1992 में, जब हमने पहली बार एंट्रिक्स कॉरपोरेशन की स्थापना की थी, जिसकी, जिसका हेडक्वार्टर बेंगलोर में है। अब वर्ष 2018 में हमने दूसरी अपनी व्यावसायिक इकाई लॉन्च कर ली है या ओपन कर ली है, जिसका नाम है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। ठीक है, दोनों का ही हेडक्वार्टर बेंगलोर में है, याद रखिएगा इसे। और हम क्या चीज़ पे फोकस करने वाले हैं, हम जो फोकस करने वाले हैं वो है S S L V, small satellite launch vehicle. ठीक है, यानी कि छोटे सैटेलाइट को लॉन्च करके हम क्या करेंगे, इसका कॉमर्शियल एंगल को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे। और ये वैसा लॉन्च व्हीकल होगा जो छोटे नैनो सैटेलाइट या बाकी को लॉन्च करेगा। ठीक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण स्टेप है इसरो का। उसके बाद सी ऑप्शन दिया है SAR, Sriharikota high altitude range, इसका फुल फॉर्म है। वर्ष 2002 में the renowned scientist Satish Dhawan की डेथ के बाद उनको समर्पित करते हुए इसे S D S C SAR नाम दे दिया गया है। S D S C SAR का मतलब आप इसे देखिए, S D S C SAR का मतलब सतीश धवन स्पेस सेंटर, और फिर इसमें क्या लिखा होता है, SAR, Sriharikota high altitude range. अब श्रीहरिकोटा नाम ही है तो ये ऑब्वियसली इसका सेंटर कहाँ पे है, श्रीहरिकोटा में ही है। ओके, अब देखिए come to the next question, भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2019 तैयार करने में किस श्रेणी के उपग्रह की मदद ली गई है? Which category of satellite has been taken help to prepare India state of forest report 2019। ठीक है, ये क्या है? Options are A navigational satellite या नेविगेशन उपग्रह, बी सुदूर संवेदी उपग्रह, सी संचार उपग्रह और डी प्रायोगिक उपग्रह। ठीक है, यानी कि एक्सपेरिमेंटल सैटेलाइट। ओके, देखिए आपको पहले ही मैं बता चुका हूं कि रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट ये क्या होते हैं, आपको रिमोट एरिया की काफ़ी इंफॉर्मेशन देते हैं। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन, सही आंसर है रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट, जो क्या करते हैं, भू प्रेक्षण करते हैं, अर्थ ऑब्जर्वेशन को काफ़ी करीब से देखते हैं। ठीक है, अब इसमें देखो, आपको बता दूं, रिसोर्स सेट टू नाम का उपग्रह India state of forest report I S F R twenty nineteen, अ, जो है तैयार किया गया है रिसोर्स सेट टू की मदद से। ओके, और आपको बता दूं इसका, इसके अलावा जैसे नेविगेशनल सैटेलाइट जो क्या करते हैं, नौवहन या नेविगेशन की इंफॉर्मेशन देते हैं। कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो संचार उपग्रह या संचार, आ, जो क्षमता को है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर, कराते हैं या वो सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं। प्रायोगिक उपग्रह किसी विशेष क्षेत्र के लिए जैसे एडुसेट, तो एजुकेशन रिलेटेड, आ, कुछ, आ, जो उद्देश्यों को पूरा करने के लिए हम करते हैं, यानी कि वो स्पेसिफिक होते हैं। ओके, तो B is the right answer. Come to the next, ISRO की प्रक्षेपण यान की विकास का सही क्रम है। ठीक है, at correct sequence of development of ISRO launch vehicle is, ठीक है, ऑप्शन है A S L V, S L V, P S L V, G S L V. देखिए इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही सरल होते हैं अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है और वो जर्नी पता है। देखो एस एल वी थ्री मैंने कब बताया था, S L V nineteen seventy nine बताया था। ओके, इसके पहले वाले क्वेश्चन में, ठीक है। उसके बाद देखिए एस एल वी के बाद हम क्या बनाए, A S L V, augmented satellite launch vehicle, ठीक है। उसके बाद हम क्या बनाए, पी एस एल वी, उसके बाद हम क्या बनाए, जी एस एल वी। और आप जी एस एल वी का जो लेटेस्ट है क्या है, G S L V mark two and three, ठीक है, मतलब थ्री सबसे ज़्यादा उन्नत है, सबसे ज़्यादा एडवांस्ड है। तो वर्ष नाइनटीन सेवेंटी नाइन में यह बना था S L V, satellite launch vehicle. उसके बाद नाइनटीन नाइंटी टू में A S L V augmented satellite launch vehicle बना। उसके बाद नाइनटीन नाइंटी थ्री में क्या बना, पी एस एल वी बना। जी एस एल वी वर्ष दो हज़ार एक में बना। ओके, तो ये चीज़ें याद रखिएगा। जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट पे यानी ज़्यादा हाइट पे जब भी क्या करते हैं, सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं तो हम जी एस एल वी की मदद लेते हैं। P S L V polar orbit में मोस्टली जो है लॉन्च करने के लिए लिया जाता है, या लो अर्थ ऑर्बिट में भी हम इसे लॉन्च करते हैं। लो अर्थ ऑर्बिट में लॉन्च करना रिलेटिवली आसान होता है। ठीक है, आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, एक काफ़ी महत्वपूर्ण तथ्य कि ऐसा क्यों होता है कि हम दूसरे ऐसे सैटेलाइट सेंटर्स की मदद लेते हैं जबकि हमारे पास स्वयं का खुद का क्या है, लॉन्चिंग व्हीकल या लॉन्चिंग सेंटर है। ठीक है, तो देखो जब भी क्या होता है कि जो इक्वेटर वाले क्षेत्रों में जब भी हम लॉन्च करते हैं तो इक्वेटर वाले क्षेत्रों में क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण बल का मान अपेक्षाकृत कम होता है और पोल्स में यानी ध्रुवों पे ज़्यादा होता है। तो जब भी गुरुत्वाकर्षण बल का मान कम होगा तो हम ऊपर आसानी से जा सकते हैं। ठीक है, यानी कि इक्वेटर क्षेत्र में सैटेलाइट लॉन्च करना is easier than other region. ठीक है, ये समझ गए, तो ये महत्वपूर्ण तथ्य है वो। तो इसमें देखो सही सीक्वेंस क्या है, S L V three, S L V, A S L V, P S L V और जी एस एल वी। तो ये क्या है आपका, D is the right option, D सही ऑप्शन है। Okay, come to the next question. अंतरिक्ष में भारत का पहला मानव मिशन गगनयान वर्ष 2022 में किस प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया जाना है? Options are P S L V X L C forty seven, B G S L V mark two, G S L V mark three और स्क्रैमजेट टी डी। आपको बता दूं दोस्तों कि अगर आप current affairs पढ़ रहे होंगे तो रिसेंटली जो है सत्ताईस, उनतीस नवंबर 2019 को हमने क्या किया था, एक काफ़ी महत्वपूर्ण उपग्रह कार्टोसैट 3 का लॉन्च किया था और वो भारत का अब तक का सबसे एडवांस कार्टोग्राफी सर्विस प्रोवाइड करने वाला, यानी मानचित्र की जानकारी प्रोवाइड करने वाला उपग्रह है, जिसमें बहुत एडवांस कैमरे लगे हुए हैं और कुछ दिन पहले ही उसकी इमेजेस भी हमको प्राप्त होना चालू हो चुका है। ठीक है, तो ये इसका नाम क्या था, कार्टोसैट 3, जिसके, जिसे हाल ही में लॉन्च किया गया था 29 नवंबर 2019 को और इसके साथ 13 नैनो सैटेलाइट भी लॉन्च किए गए थे। ओके, तो वो जो सैटेलाइट जो लॉन्च किया गया था, जिस उपग्रह, जिस व्हीकल की मदद ली गई थी, वो था P S L V C forty seven. ठीक है, प्लीज़ करेक्ट, 27 नवंबर 2019, नॉट 29 नवंबर, 27 नवंबर 2019 कार्टोसैट 3। उसके बाद देखो G S L V mark two, G S L V mark three. ठीक है, आपको बता दूं जैसे ही चंद्रयान 2 की बात कंप्लीट हुई उसके बाद इसरो चेयरमैन का यह स्टेटमेंट आ गया कि हम गगनयान को भी G S L V mark three से छोड़ेंगे। और G S L V mark three क्या है, भारत का सबसे उन्नत a very advance launching vehicle है। ठीक है, जो काफ़ी टन, कहना चाहिए 604 टन से भी ज़्यादा हैवी सैटेलाइट को लॉन्च करने की क्षमता है। ओके, और आपको बता दो दोस्तों कि इसे फैट बॉय भी कहा जाता है, किसे, G S L V mark three को। और G S L V mark two को क्या कहा जाता है, नॉटी बॉय कहा जाता है, क्योंकि इसमें थोड़ी अस्थिरता थी। और पी एस एल वी को क्या नाम कहा जाता है, वर्क हॉर्स। एग्जाम में पूछा नहीं जाता, लेकिन ये कुछ अच्छे नाम हैं, कुछ आ, कहना चाहिए उनको एडिशनल कुछ ऐसे निक नेम दिए हुए हैं, तो ये जान लीजिए। क्या क्या, P S L V work horse, G S L V mark two is naughty boy और G S L V mark three is fat boy. Okay, तो उसके बाद देखिए स्क्रैमजेट टी डी। ठीक है, स्क्रैमजेट इंजन एक ऐसा इंजन होता है जो क्या होता है, सुपरसोनिक स्पीड पे भी या हाइपरसोनिक स्पीड पे भी अपना काम करता है। यह जो है टीडी का मतलब है टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर। ओके, यानी कि जो है प्रौद्योगिकी प्रदर्शनकारी। तो इसका सही ऑप्शन होगा G S L V mark three, क्योंकि ये हाल ही में जो है जब चंद्रयान टू को सफल बना लिया गया था तो उसके बाद क्या है इसी घोषणा कर दी गई थी। Come to the next question, सही सुमेलित है। एक तरफ देखिए सैटेलाइट दिया हुआ, दूसरा है लॉन्चिंग ईयर दिया हुआ। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। सार्क उपग्रह वर्ष 2017, 104 उपग्रह का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण 2017, मिशन शक्ति 2018, सॉरी 2019 और जी सेट 2018। ठीक है, मिशन शक्ति तो हम पढ़ ही चुके हैं तो आसानी से क्रैक कर लीजिए आप इसे। 27 मार्च 2019 को हम इसे लॉन्च कर चुके हैं और सफल भी हो चुके हैं। सार्क उपग्रह और 104 सैटेलाइट का उपग्रह काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है विगत वर्षों के प्रश्नों को अगर देखें तो, और ये अभी भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। देखिए सार्क मतलब South Asian Association for Regional Cooperation. हम सार्क मेंबर कंट्री को कुछ सर्विसेज दे दे रहे हैं सब्सिडाइज प्राइस पे, या कहना चाहिए कुछ निःशुल्क। तो इसमें पाकिस्तान शामिल नहीं है, तो इनको समर्पित करते हुए ये उपग्रह था जिसे वर्ष 2017 में लॉन्च किया गया था और ये हमारे इंटरनेशनल रिलेशन स्ट्रॉन्ग करने के लिए बेसिकली किया गया था, ये ऐसा भी कह सकते हैं। 104 सैटेलाइट जब हम छोड़े थे पूरी दुनिया शौक रह गई थी, क्योंकि ऐसा करने वाला भारत अब तक का पहला देश है जिसमें कुछ सेकंड के अंतराल में ही हम इन महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी रिलेटेड सैटेलाइट को हम लॉन्च कर लिए थे। ओके, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण सर्विस है और ऐसा करने वाला भारत अकेला देश है, अब तक कोई ऐसा नहीं कर पाया है। उसके बाद देखिए कि मिशन शक्ति हमने देख ही लिया और जी सेट इलेवन, ठीक है, जी सेट इलेवन जो है अब तक का सबसे भारी सैटेलाइट है, वो जो जिसे वर्ष 2018 में लॉन्च किया गया था जी एस एल वी की मदद से। ठीक है, आपको बता दूं दोस्तों पी एस एल वी से ज़्यादा पावरफुल होता है जी एस एल वी, जो काफ़ी हैवी सैटेलाइट को लॉन्च करता है। तो इसमें क्या लिया है, सही मैच्ड कौन कौन सा है, तो देखिए सबके सब तो सही मैच्ड है, तो option D R D is the right answer. Okay, आपको बता दूं सार्क उपग्रह जिस सैटेलाइट से छोड़ा गया था उसका नाम था जी सेट नाइन, और आपको बता दूं 104 सैटेलाइट जो लॉन्च किया गया था उसी के दौर उसी के साथ ही कार्टोसेट 2 छोड़ा गया था, और कार्टोसेट 3 कब छोड़ा गया है, अभी 27 नवंबर 2019 को। ओके, जो अब तक का सबसे एडवांस कार्टोग्राफी हमको प्रस्तुत करेगा। उसके बाद ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, आर्यभट्ट का प्रक्षेपण कब किया गया था, व्हेन वाज आर्यभट्टा लॉन्च। ये ऐतिहासिक दिन आपको नहीं भूलना चाहिए, 19 अप्रैल 1975। तो option A is the right answer, है ना। 1957 में तो हम बी ऑप्शन में जाएं तो उस समय तो हम अपनी जर्नी स्टार्ट ही नहीं किए थे, 58 में भी नहीं किए थे, और 1980 तो काफ़ी बात की बात का समय है जब हम काफ़ी ज़्यादा सीढ़ियाँ चढ़ चुके थे।
तो A is the right answer. Come to the next question. ISRO chairman K Sivan ने हाल ही में घोषणा की कि चंद्रयान थ्री वर्ष 2021 में प्रक्षेपित किया जाएगा, इनमें से निम्नलिखित में एक भाग नहीं होगा। ठीक है, options are rover, lander, orbiter और नन ऑफ दिस। ठीक है, ऑर्बिटर का मतलब क्या है? जो मून के चक्कर लगाएगा ऑर्बिट पे, तो वो अभी भी चंद्रयान टू की मदद से जो ऑर्बिटर हमने भेजा था वो अभी भी चक्कर लगा रहा है, अगले सात सालों तक तो हमको सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। लैंडिंग हम नहीं कर पाए थे, लैंडर जो है डिस्ट्रॉय हो गया था और रोवर उसी के अंदर था, तो वो भी क्या है, नष्ट हो गया था। तो इस प्रकार रोवर और लैंडर हम भेजेंगे, रोवर और जो ऑर्बिटर है वो तो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। तो ऑप्शन क्या है, C is the right answer, क्योंकि ऑर्बिटर की हमको ज़रूरत अभी नहीं है और हम लैंडिंग करने की फिर से कोशिश करेंगे। कौन सी लैंडिंग? Soft landing. ओके, तो D is the, sorry, C is the right answer. Come to the next question. It is not correctly match, सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ दिया है तूती, तूतुकोड़ी प्रक्षेपण केंद्र केरला, श्रीहरिकोटा प्रक्षेपण केंद्र आंध्र प्रदेश, थुम्बा रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र Tamil Nadu, U R Rao space centre Bengaluru. Okay, इसका सही आंसर क्या होगा? Options one four, one three, three four, two three. आपको फिर से इसे बता दूं कि इसमें मैच नहीं है, ढूंढना है। तो तूतुकोड़ी का जो नाम है उसे और कौन से नाम से जाना जाता है? तूतीकोरिन। तूतीकोरिन एक पोर्ट है जो तमिलनाडु पे है। तो पहला तो मैच है ही नहीं। अब वन वाले कौन कौन से हैं? ए एन बी है, तो थ्री सी और डी तो ऑटोमेटिकली एलिमिनेट हो गया। अब देखो थ्री सही है या फोर सही है। देखिए सीधा थुम्बा, थर्ड वाले देखिए थुम्बा रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र तमिलनाडु और यू आर राव प्रक्षेपण, U R Rao satellite centre Bengaluru. तो इसमें देखिए थुम्बा रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र क्या है? केरला में है, जो तिरुवनंतपुरम का के पास में स्थित है। ठीक है, Thumba equatorial, equatorial rocket launching station T R S जिसकी बात करती है वही सेंटर है जो थुम्बा नियर तिरुवनंतपुरम के पास है। तो ये केरला में है। तो one and three is not correctly match, अतः हमारा आंसर क्या होगा? बी। ठीक है, और तूतुकोड़ी जो है वो कहाँ पे है वो बता दूं, तमिलनाडु पे है। थुम्बा कहाँ पे है? वो केरला पे है। उसके बाद श्रीहरिकोटा है ना, प्रक्षेपण केंद्र आंध्र प्रदेश पे है। कई बार आपको आंध्र प्रदेश तेलंगाना दोनों दिया होता है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, Andhra Pradesh is the right answer. U R Rao space centre जो सैटेलाइट सेंटर जो है वो बेंगलुरु में ही स्थित है, काफ़ी महत्वपूर्ण केंद्र है ये। उसके बाद देखिए भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान आई I R S कहाँ स्थित है? Where is the Indian Institute of Remote Sensing located? Okay, ये कहाँ पे है? देखिए बेंगलुरु, अहमदाबाद, हैदराबाद और देहरादून। ठीक है, हमको कंफ्यूजन होता है खासकर हैदराबाद और देहरादून पे। क्यों? क्योंकि बेंगलुरु में तो इसरो का हेडक्वार्टर है तो ये नहीं हो सकता, और अहमदाबाद जो है स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है, मैंने बताया था आपको। और हैदराबाद में जब आता है तो एनआरएससी आता है, national remote sensing centre NRSC, और सिमिलर नाम से एक आता है Dehradun, Indian Institute of Remote Sensing. दोनों रिमोट सेंसिंग से संबंधित संस्थान है या सेंटर हैं, बट जब भी पूछा जाए आईआईआरएस की बात आती है तो उसे देहरादून करना है, और एनआरएससी की बात आती है तो उसे हैदराबाद करना है। ठीक है, आईआईआरएस का मतलब Indian Institute of Remote Sensing. Okay, तो D is the right answer. Come to the next question. प्रथम अंतरिक्ष यान या अंतरिक्ष यात्री लाइका किस स्पेसक्राफ्ट से अंतरिक्ष गई थी? देखिए first astronaut Laika went to space in which spacecraft? ठीक है, option are Sputnik one, Sputnik two, Vostok one और लूना नाइन। सबसे पहले बता दूं, स्पुतनिक वन के बारे में तो हर किसी को मालूम होना चाहिए, दुनिया का पहला सैटेलाइट था जो अंतरिक्ष में गया था। जो कौन सा सैटेलाइट था? बेसिकली रशियन सैटेलाइट था। ओके, और उसके बाद क्या है, स्पुतनिक टू। स्पुतनिक टू से एक्चुअल में कौन गई थी? लाइका गई थी, जो क्या थी, एक डॉग थी या एक कुतिया थी जो क्या है अंतरिक्ष में एक्सपेरिमेंटल के तौर पे भेजा गया था, प्रायोगिक तौर पे भेजा गया था। वो क्या था? स्पुतनिक टू। वोस्टक वन क्या है? वोस्टक वन है कि अंतरिक्ष में पहली मानव यात्री यूरी गागरिन, जो क्या थी, एक रशियन एस्ट्रोनॉट थी, वो क्या है अंतरिक्ष यात्रा की थी। किससे? वोस्टक वन से। लूना नाइन, ये भी क्या है, एक रशियन सैटेलाइट था जिसकी मदद से जो अंतरिक्ष में कहना चाहिए या मून पे पहला कोई ऐसा यान जो उतरा था वो क्या था, लूना नाइन। इस प्रकार देख रहे होंगे चारों के चारों सैटेलाइट जो हैं वो क्या है, सोवियत रूस के हैं, और लूना नाइन क्या था, चंद्रमा पे उतरने वाला पहला यान था। तो ऑप्शन क्या है, कौन सा सही होगा? B is the right answer. Laika जिससे स्पेस में गई थी वो क्या था, Sputnik two. Okay, come to the next question. Sriharikota द्वीप कहाँ स्थित है? आपको बता दूं कि इससे पहले वाले प्रश्नों में हम देखे थे कि वो कहाँ आता है, वो आंध्र प्रदेश पे आता है। तो चिल ऑप्शन है Chilka lake, Pulicat lake, Vembanad lake, Godavari mouth पे। तो इसमें देखिए चिल्का लेक कहाँ पे है, चिल्का लेक जो है उड़ीसा पे है, और ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्या है, वेटलैंड एरिया है, नमभूमि क्षेत्र है। पुलिकट लेक कहाँ पे है? पुलिकट लेक आंध्रा पे है, और यही इसका सही आंसर होगा। ठीक है, वेम्बनाड कहाँ, वेम्बनाड लेक कहाँ पे है? ये है आपका केरला पे। गोदावरी मुहाने पर, ये तो सीधा बे ऑफ बंगाल को ज्वाइन करती है। तो आपको बता दूं कि B is the right answer. Bharat का अपना स्वदेशी जीपीएस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अगर, तो भुवन, सरल, नाविक और जुगनू, भुवन क्या है? भुवन एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो थ्री डी इमेज प्रस्तुत करता है या हमको देता है। कौन? ये भी एक इसरो का, इसरो द्वारा निर्मित काफ़ी महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है। सरल क्या है? भारत और फ्रांस की मदद से समुद्र का अध्ययन करने के लिए एक संयुक्त उपग्रह कह सकते हैं इसे, या टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट है। तो उसके बाद देखिए NavIC, navigation with Indian constellation, ये इसका फुल फॉर्म है। इसे ऐसा लिखते हैं एन ए वी और आई सी, है ना, इसे इस प्रकार लिखते हैं। थोड़ा सा ये आई को आप कैपिटल लेटर लिखिएगा। Navigation with Indian constellation, obviously this is the India's first GPS. GPS का full form global positioning system, जो किसका सैटेलाइट है या किसकी सैटेलाइट सर्विसेज है, वो है यूएसए की, जो हम आज अपने मोबाइल फ़ोन वगैरह में यूज़ करते हैं। ठीक है, तो भुवन क्या है? एक सॉफ्टवेयर है। डी सरल क्या है? एक भारत, भारत और फ्रांस की मदद से एक संयुक्त एक अभियान है या एक सेटल टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट है। और नाविक क्या है? ये भारत का जीपीएस है, navigation with Indian constellation. Jugnu क्या है? ये एक नैनो सैटेलाइट है जो भी क्या है इसरो के द्वारा ही निर्मित है। ओके, मंगलयान को कौन से प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया गया था? डोंट फॉरगेट अबाउट मंगलयान, ये अभी भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ऐसा इसलिए क्योंकि हमारा अंतरिक्ष में पहला, हम पहले ही प्रयास में हम सफल हुए थे। ठीक है, देखिए मंगलयान को कौन से प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया गया था? P S L V C eleven, P S L V C twenty five, G S L V mark two और P S L V C forty four. आपको बता दूं चंद्रयान वन जो है P S L V C eleven से छोड़ा गया था, तो वो दो वर्ष दो हज़ार आठ में छोड़ा गया था, तो ये तो गलत ऑप्शन है। P S L V C twenty five, exactly this is the right answer. जब पी एस एल वी की मदद से हम क्या है अंतरिक्ष में लो अर्थ ऑर्बिट पे क्या छोड़े थे, हम छोड़े थे मंगलयान को। इसके एपोजी और पेरोजी का यूज़ करते हुए वापस से हम इसे मंगल की यात्रा पे भेजे थे। ओके, तो ये दिन मत भूलिएगा, जब मंगलयान का था पाँच नवंबर दो हज़ार तेरह को प्रक्षेपित किया गया था और चौ-, चौबीस सितंबर दो हज़ार चौदह को यह मून के ऑर्बिट में सेट हुआ था। ओके, चौबीस सितंबर दो हज़ार चौदह। ओके, और लॉन्चिंग है पाँच नवंबर दो हज़ार तेरह। Okay, come to the next question, next option P S L V C mark two, ये तो नहीं है क्योंकि, uh, जो है उसी दौरान इसका डेवलपमेंट हुआ था, या उस दौरान तो नहीं, इसे ऐसा कह सकते हैं कि ये ऑप्शन नहीं है। डी क्या है, P S L V C forty four, इसे कलाम सेट, कलाम सेट जो उपग्रह छोड़ा गया था अब्दुल कलाम साहब को समर्पित करते हुए, ये P S L V C forty four के द्वारा छोड़ा गया था। P S L V C twenty five यानी B option is the right answer. Last question of today session, भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान आई I S T स्थित है।
The Indian Institute of Space Science and Technology IIST is located Thiruvananthapuram, Kochi, Bengaluru, Hyderabad. ठीक है, क्या होगा इसका सही आंसर दोस्तों? इसका सही ऑप्शन है तिरुवनंतपुरम। अंतरिक्ष क्षेत्र में मानव संसाधन की आवश्यकताओं को देखते हुए, या कहना चाहिए अंतरिक्ष क्षेत्र में की आवश्यकताओं को देखते हुए मानव संसाधन यानी कि ह्यूमन रिसोर्स को, यानी कि स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स को हमको ज़रूरत पड़ रही है और इन मांग की आवश्यकताओं को देखते हुए, यानी कहना चाहिए हमको काफ़ी बड़े मात्रा में क्या है, स्पेस सेक्टर में काम करने वाले ऐसे स्किल्ड युवा साइंटिस्ट की ज़रूरत है। इसलिए इस संस्थान का को स्थापित किया गया है जो तिरुवनंतपुरम में है। ओके, तो आईआईएसटी कहाँ पे है? तिरुवनंतपुरम में है, जो यहाँ पे स्पेस से संबंधित कुछ प्रमुख कोर्सेस हैं और जो पढ़ने वाले स्टूडेंट्स होंगे ऑब्वियसली वो फ्यूचर में इसरो के लिए एक महत्वपूर्ण भाग बनेंगे। ओके, आई होप इन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों के संग्रह को आपने खूब एंजॉय किया होगा, अच्छे से देखे होंगे। और दोस्तों ये काफ़ी महत्वपूर्ण संग्रह है, अगर आप इसमें कहीं भी कोई कन्फ्यूजन होता है तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में हमें बताइए और हम आपकी डाउट्स को या क्वेरी को सॉल्व करने के लिए करने का डेफिनेटली प्रयास करेंगे। Thank you so much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।